गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंस, वेलकम टू यूर हिंदी क्लास बच्चों, आज हम हिंदी की पुस्तक भाशा रत्म तीसरी कक्षा से पाठ छे का पठन करेंगे जिसका शृष्यक है हमारे पशू, अवर एनिमल्स बच्चों, पशू मनिश के सबसे पुराने मित्र है पशू के माध्यम से ही मनिश का जीवन आसान हुआ है अगर पशू ना होते तो हमारा जीवन निश्रित रूप से बहुत ही कष्टकारी होता प्राचीन काल से ही पशू ने मनिशियों का साथ दिया है और आज भी दे रहे है पालतू पशू जो हमारे द्यनिक जीवन में काम आते हैं जैसे गाएं, बैल, भैंस, बकरी, घोड़ा, उंट, खचर, गधा, भेड, याक, कुता, आदी का प्रमुकस्तान है पशू के लाब, बच्चों पशू पालने की अनेक लाब हैं जैसे गाएं, गाएं हमें दूद्ध देती है बैल, बैलों को कृशी कार्यमें लाया जाता है भेड, भेडों से हमें उन प्राप्त होती है जिससे हम अपने लिए वस्तर बनाते हैं हाथी, हाथी को भारी सामान ढूने के कार्यम में प्रयोक जाता है उन्ट रेगिस्तान में सवारी के काम आता है उन्ट को रेगिस्तान का जहाद्स भी कहा जाता है कुटा बच्चों इसे हमें यह पता चलता है कि पशु हमारे सचे मित्र हैं लेकिन मनुश्य क्रूर बनता जा रहा है पशुओं के साथ बरबरता के साथ पेश आता है हमें उनको अच्छे ढंग से पालना चाहिए क्योंके वह हमारे लिए बहुत ही उप्योगी है पशुओं के बिना मानव जीवन की कलपना भी नहीं की जा सकती आशा करती हूँ के आपको पशुओं की जानकारी राप्त हो चुकी है धन्यवाद